मुझ सेवक का नाम के के शर्मा है। मैं नेशनलिस्ट Congress पार्टी का अनूपशहर विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र से वहां के मतदाताओं की चरणों की धूल प्राप्त करने के लिए प्रत्याशी बनाया गया। उसके बाद Bulandshahr जैसे महान जिले का, जिसमें गौतम बुद्ध नगर भी शामिल है, उसके जिला पंचायत अध्यक्ष के रूप में सेवा करने का, एक सेवक के रूप में उनके लोगों की चरणों की धूल मुझे मिली, उनका प्यार मिला, आशीर्वाद मिला और मुझे सौभाग्य मिला कि मैं 24 वर्ष की उम्र में महान जिले का अध्यक्ष जिला पंचायत रहा और मैंने बड़ी कुशलतापूर्वक बड़ी सेवा भाव के साथ सेवा की। उसके बाद मैं ऑल इंडिया Congress के विभिन्न पदों पर रहा। उसके बाद नेशनलिस्ट Congress पार्टी UP का 2 बार अध्यक्ष रहा, नेशनलिस्ट Congress पार्टी का नेशनल सेक्रेटरी रहा और अब मैं नेशनल जनरल सेक्रेटरी के रूप में पार्टी के माध्यम से देश की सेवा करने का सौभाग्य प्राप्त कर रहा हूँ। देखिए, ये खाली अनूपशहर की समस्या नहीं है, ये पूरे उत्तर प्रदेश की और समस्या है। बेरोजगारी सबसे बड़ी समस्या है क्योंकि इस सरकार ने नौजवानों को जो रोजगार भी मिला हुआ था वो भी छीन के घर पे बिठा दिया है।
जी।
हमारा मुख्य उद्देश्य ये है कि हम यहाँ के नौजवानों को रोजगार दें और इसके लिए मैंने
सर, आप कौन सी पार्टी से नामांकन करने पहुंचे हैं?
लोकदल से,
जी।
राष्ट्रीय लोकदल।
अच्छा, तो क्या चुनौतियां आपके सामने हैं और किन किन जो है मुद्दों पर आप चुनाव लड़ेंगे सर?
मेरे सामने कोई समस्या नहीं है, क्षेत्र की जनता के सामने बहुत बहुत समस्या है।
जी।
विकास बिल्कुल नहीं हुआ है, शिक्षा का कोई बड़ा इंस्टीट्यूट नहीं है शिकारपुर में, इंटर तक स्कूल है, डिग्री कॉलेज कोई नहीं है। लड़के लड़कियां बाहर जाते हैं पढ़ने के लिए, ना कोई इंडस्ट्रियल यूनिट है वहाँ पे, बेरोजगारों को रोजगार मिल जाए जिससे कि कोई यूनिट नहीं यहाँ पे इंडस्ट्रियल। और किसानों की समस्या है ही है सरकार में। बीजेपी से अपना सामना है,
क्या लगता है आप?
हम तो होपफुल हैं।
मुकाबला और पार्टी वाले मान रहे हैं, लेकिन हम तो नहीं मान रहे। हमारा मुकाबला किसी से नहीं, एक तरफा मामला होगा, एक तरफा जीत होगी। जनता का प्यार हमारे साथ है और जो जनता की मूल समस्याएं रोजाना की, मैं उनसे खुद गुजरा हुआ हूँ। मैं कोई पैराशूट वाला नेता नहीं हूँ, मैं तो जनता के बीच का व्यक्ति हूँ, आम व्यक्ति हूँ। जनता मुझे पसंद करती है, उन्होंने मुझे लड़ाया है। ये सड़क, बिजली, पानी, शिक्षा, रोजगार, बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि भारतीय जनता पार्टी ने कुछ नहीं किया। आदरणीय श्री Akhilesh Yadav जी ने बहुत सारे काम किए, उनके फीते काटे हैं योगी जी ने, उन्होंने कुछ नहीं किया। आरोप प्रत्यारोप का लगाना तो भारतीय जनता पार्टी के लोगों का काम है। कितने बड़े बड़े गुंडे क्रिकेट खेल रहे हैं भारतीय जनता पार्टी के, बताओ, उनके ऊपर कुछ नहीं है, लेकिन ये तो एक आरोप प्रत्यारोप लगाने का उनका काम है बीजेपी का।
लड़ाई में कोई है ही नहीं, किससे लड़ाई है? एक तरफा चुनाव होगा। बाकी चुनाव हम जमीनी स्तर से लड़ेंगे, चुनाव को चुनाव की तरह से लड़ेंगे। फुल प्लस लड़ेंगे, 300 सीट आएंगी कम से कम समाजवादी।
पहले तो माफिया कौन होता है मुख्यमंत्री जी मुझे ये बताएं। अगर किसी का पारिवारिक झगड़े में केस आए हैं या पॉलिटिकल केस कोई लगा है तो माफिया कैसे हो सकता है? आप ज़्यादातर लोग मेरे भाई जितने पत्रकार हैं यहाँ पर Bulandshahr के रहने वाले हैं, इस 25 साल में जब से हम पैदा हुए तब से हमारे शहर का, हमारे ज़िले का कोई व्यापारी, कोई गरीब आदमी, कोई किसान या मजदूर आदमी ये बताए कि किसी से आज तक हमारे पास कोई मुकदमा खिराज हमने मांगा हो, किसी की दादागिरी से कोई ज़मीन घेरी हो, या कि किसी गरीब को या किसान को परेशान किया हो। अगर पारिवारिक कोई हमारे झगड़े थे तो हमारे सौ सालों से एक पारिवारिक झगड़े थे जिनका 20 साल 25 साल से सब फैसले हो गए, हमारे सारे केस खत्म हो गए। हम किसानों के मुद्दे पर चुनाव लड़ेंगे। हमारी विधानसभा, हमारे जिले के जितने किसान हैं, गरीब हैं, मजदूर हैं, हम उनकी लड़ाई लड़ेंगे जो आज तक हम बहुजन समाज पार्टी में रहकर लड़ रहे थे। लेकिन क्योंकि बहुजन समाज पार्टी की नेता बहन कुमारी मायावती जी ने ये लड़ाई लड़नी छोड़ दी, इसलिए आज पूरा प्रदेश गठबंधन की तरफ को देख रहा है। हम गठबंधन में चुनाव लड़कर और ऊपर वाले ने चाहा आपकी दुआओं से जीते तो ये लड़ाई हम गठबंधन के साथ अब लड़ेंगे। फाइट तो जब मुख्यमंत्री मेरा नाम ले रहे हैं तो फिर तो मेरी बीजेपी से ही फाइट है। मुद्दे तो मैंने अभी बताए, किसानों का मुद्दा, गरीबी का मुद्दा, बेरोजगारी का मुद्दा, ये सारे मुद्दे होंगे।
क्षेत्र से विधायक रहे। मेरे मरहूम दादा जनाब मुमताज मोहम्मद खान साहब सियाना क्षेत्र से विधायक और मंत्री रहे। मैं सियाना क्षेत्र से विधायक रहा। उन्हें किसने गलत सूचना दे दी कि मेरे ऊपर इतने मुकदमे हैं? मैंने तो आज अपना नॉमिनेशन पेपर दाखिल किया है। पिछले 2 चुनाव लड़ा हूं, आज तक मेरे ऊपर आचार संहिता उल्लंघन का भी मामला नहीं है मेरे ऊपर।
तो ऐसे बयान क्यों आ रहे हैं?
गठबंधन से घबरा गए हैं। आदमी को पहले स्टडी तो करनी चाहिए कि आप किस के बारे में कह रहे हैं। भाई मेरे परिवार ने सिर्फ एक ही काम किया है, सबकी सेवा और खिदमत की है। मेरे पास, मैं तो विधायक होके भी मेरे पे रिवॉल्वर तक का तो लाइसेंस है नहीं, और ऐसी बात बोली, मैं तो खुद ताज्जुब कर रहा हूं। मुझे लग रहा है कि घबरा गए।
मेरे नेता चौधरी जयंत सिंह जी हैं और उन्होंने मुझे इस काबिल समझा कि मैं सियाना विधानसभा क्षेत्र से गठबंधन का प्रत्याशी हूं। मैं तो अपनी हस्ती मिटा के भी अपने नेता का कर्जा नहीं उतार सकता। उन्होंने मेरे ऊपर इतना भरोसा किया है और मुझे सियाना विधानसभा क्षेत्र के मैदान में भेजा। देखिए, विचारों की बात होती है। राष्ट्रीय लोकदल तो मेरी अपनी घर की पार्टी है, क्योंकि मेरे मरहूम वाले साहब भी राष्ट्रीय लोकदल में ही रहे हैं, तो मेरी तो घर वापसी है। और मैं तो पिछले 4 साल से पार्टी का झंडा बुलंद करने में लगा हुआ हूं और मैं तो एक सबसे छोटा सा राष्ट्रीय लोकदल का कार्यकर्ता हूं। देखिए, सबसे बड़ा जो मुद्दा है वो महंगाई, बेरोजगारी है और सड़क जहां हमने क्षेत्र छोड़ा था 2017 में वहीं पे है। और सबसे बड़ी ये चीज है कि जो मौजूदा विधायक जी हैं वो दुख सुख के साथी नहीं हैं और हर जगह उनका विरोध हो रहा है। और मुझे उम्मीद है कि 2022 में क्षेत्र की जनता विकास के लिए गठबंधन के उम्मीदवार मुझे वोट करेगी।